हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और भाई नई alto k10 2022 Indian market में लॉन्च हो चुकी है, प्राइसेस वगैरह सब आ चुके हैं। और जब भी कोई नई गाड़ी मार्केट में आती है तो जो एग्जिस्टेड गाड़ियां हैं उन पे ज़रूर कहीं ना कहीं फ़र्क पड़ता है, क्योंकि कस्टमर लेने से पहले भाई कंपैरिजन करता है, चीज़ें चेक करता है कौन सी गाड़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, क्या प्राइस रखा है, वो सब चीज़ें गाड़ी की सेल पे फ़र्क डालती है। जो गाड़ी लॉन्च हुई है उस पर भी और जो बाकी गाड़ियाँ मार्केट में ऑलरेडी हैं उन पे भी, और जो गाड़ी की अच्छाइयाँ हैं बुराइयाँ हैं यानी कि Pros And Cons हैं वो भी मैटर करते हैं कि वो गाड़ी कितना बिकेगी नहीं बिकेगी। तो alto k10 2022 के Pros And Cons के बारे में बात करते हैं। और ये सच कड़वा है या मीठा है वो तो खैर मैं भी नहीं जानता, क्योंकि मुझे जो फील हुआ वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, क्योंकि जो फील हुआ वो बता दिया। अब हो सकता है कि आप कुछ अलग फील करें, मैंने कुछ अलग फील किया, क्योंकि हर आदमी अलग नज़रिए से गाड़ी को देखता है। तो जो कुछ इस गाड़ी को देखकर मुझे लगा वही मैं आपको केवल बता सकता हूं। तो ऐसा नहीं है कि मैंने जो कह दिया वही सच है, क्योंकि गाड़ी में जो भी कुछ है वो ना तो मेरे कहने से बदल जाएगा ना आपके कहने से बदल जाएगा, जो है वहीं के वहीं रहेगा। गाड़ी शोरूम में लगी हुई है, सब लोग देखने आ रहे हैं, आप भी जाके इस गाड़ी का जो रिव्यू है वो कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, और जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ उससे कोरिलेट कर सकते हैं, ताकि आपको भी क्लियरिटी हो जाए कि डीएसडी कार वाला भाई सच बोलता है, झूठ बोलता है, क्या कहता है, खामखा की बातें करता है, तो वो चीज़ भी आप क्लियर कर सकते हैं। तो alto k10 का top model VXI plus आप लोगों के सामने है, और 6 लाख रुपए लगा के अगर आप ये गाड़ी लेते हैं तो इसमें क्या कुछ अच्छाई बुराई आपको मिलेगी। तो इस गाड़ी के जो Pros And Cons हैं उनके बारे में सबसे पहले मैं प्रोज के बारे में बात करता हूं। तो सबसे बढ़िया जो प्रो यानी कि जो अच्छाई मुझे इस गाड़ी की लगी वो लगा इसका इंजन। एक लीटर का इंजन आपको गाड़ी में मिल रहा है, नौ सौ अट्ठानवे सीसी, पैंसठ बी एच पी, नवासी एन एम टॉर्क के साथ में। और इस गाड़ी को भाई ज़बरदस्त पावर देता है। ड्राइव रिव्यू भी चैनल पे आप वहां से देख सकते हैं, और ज़बरदस्त पावर आपको गाड़ी में मिलेगी। आप जब भी टेस्ट ड्राइव लेंगे, गाड़ी लेके चलाएंगे, तो आप खुद इस चीज़ को फील कर पाएंगे कि alto k10 2022 का जो इंजन है वो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे दिया गया है। और साथ ही साथ छोटे साइज़ की गाड़ी है, बहुत बड़ी गाड़ी नहीं है, उस हिसाब से भाई बढ़िया पावर आपको देता है। वैगनार और alto k10 को चलाने में जो ज़्यादा पावर है वो आपको alto k10 में ज़रूर से ज़रूर फील होगी, ये बात आप खुद से चेक कर सकते हैं। दूसरी जो चीज़ मुझे इस गाड़ी की ज़्यादा अच्छी लगी वो है इस गाड़ी का स्पेस, यानी कि अब अगर मैं 6 फीट के हाइट के साथ में गाड़ी चला रहा हूँ और अपनी सीट के पीछे 6 फीट की हाइट का ही आदमी बिठाता हूँ या मैं खुद बैठ के देखता हूँ तो पूरा स्पेस मुझे मिलता है, कोई ऐसा इशू नहीं है। क्योंकि alto k10 पुरानी वाली मेरे पास थी तो उसमें ऐसा पॉसिबल नहीं था।
जो स्पेस है वो काफ़ी कम मिलता था और जब मैं ड्राइव करता था गाड़ी को तो मेरे पीछे भाई कोई भी आसानी से बैठ नहीं सकता था। और जो हेड रूम है वो भी भाई गाड़ी में ठीक ठाक आपको मिल जाता है, यानी कि आगे ड्राइवर सीट पे या उसके पीछे बैठने में छः फीट के हाइट के आदमी को कोई इश्यू नहीं है, उससे ज़्यादा भी हाइट है तो भी आराम से भाई आप बैठ सकते हैं। तीसरा जो ऑटोमेटिक का ऑप्शन है वो भी भाई आपको गाड़ी में मिल जाता है, क्योंकि जिसको ऑटोमेटिक की ज़रूरत होती है वो इसको यूज़ कर सकता है। अब अल्टो नाम है तो भाई अल्टो से ही कंपेयर करता हूं कि अल्टो में आपको ऑटोमेटिक का ऑप्शन नहीं मिल रहा था यहाँ पे, लेकिन alto k10 में वो ऑप्शन आपको मिल जाता है। नंबर चार पे मैं कंक्लूड करूंगा माइलेज को। वो भाई काफ़ी बढ़िया मुझे इस गाड़ी की लगी, चौबीस पॉइंट उनतालीस की जो माइलेज है वो कंपनी क्लेम करती है। पावर भी ज़्यादा आपको मिल रही है और माइलेज भी अच्छी मिल रही है, तो दोनों का जो बढ़िया सा कॉम्बिनेशन है वो अब वैगनार और सेलेरियो के जैसे आपको alto k10 में भी मिल रहा है। क्योंकि आज की डेट में लोग गाड़ी खरीदने से पहले ही जो माइलेज वगैरह का विचार है वो करते हैं। जब तक कोई माइलेज टेस्ट ना कर ले, अच्छे से ना समझ में आ जाए कि गाड़ी माइलेज कितना देती है, तब तक भाई गाड़ी खरीदना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आज की डेट में पेट्रोल के जो प्राइसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं और उस हिसाब से बढ़िया माइलेज अगर गाड़ी देती है तो उस हिसाब से भाई हम गाड़ी को चूज़ कर सकते हैं। पांचवें नंबर पे बात करूं तो भाई जो फीचर्स हैं वो भी मुझे कई सारे इस गाड़ी में अच्छे लगे, जैसे कि स्टीयरिंग कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं, जो कि मेरे हिसाब से इस कैटेगरी की, इस प्राइस की कोई सी भी गाड़ी में आपको नहीं मिलते हैं। साथ ही साथ जो टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो आपको मिल रहा है एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ में, तो वो भी एक बढ़िया फीचर आप यहाँ पे कह सकते हैं, क्योंकि सारी गाड़ियों में वो चीज़ आपको नहीं मिलती है इस रेंज की गाड़ी में, यानी कि छः लाख रुपए ऑन रोड में मैं बात कर रहा हूँ। और जो चार स्पीकर्स आपको मिल रहे हैं इस गाड़ी में, जो कि दरवाजों पे मिलते हैं, और दरवाजे पे जब भी स्पीकर लगे होते हैं तो जो साउंड क्वालिटी है कैबिन की वो भाई बेटर आपको मिल सकती है। डिजिटल एमआईडी मीटर भी आपको गाड़ी में मिल चुका है, जिसमें कि जो इन्फॉर्मेशन वगैरह है वो आप भाई देख सकते हैं। और फाइनली जो एसी वेंट्स हैं उनकी प्लेसमेंट मुझे काफ़ी बढ़िया लगी, क्योंकि वैगनार में आप ड्राइवर पे सीधी जो हवा है वो नहीं ले सकते हैं, क्योंकि स्टीयरिंग बीच में अटक जाता है, और यहाँ से इस गाड़ी में आप बड़े आसानी से भाई जो हवा है वो अपने ऊपर ले सकते हैं। तो कई सारे फीचर्स इंप्रूव्ड हैं यहाँ पे, इंजन इंप्रूव्ड है, माइलेज इंप्रूव्ड है, खैर लुक्स भी अलग हैं, थोड़ी सी नई लुक के साथ में अब alto k10 आपको मिलती है, लेकिन लुक्स के मामले में सबकी पसंद अलग-अलग होती है और उसको मैं यहाँ पे भाई कंक्लूड नहीं करूँगा। तो प्रोज की बात हमने कर ली, अब बात कर लेते हैं कॉन्स की, कि इस गाड़ी में क्या कुछ कमी मुझे लगी, तो वो भी आपको एक बार भाई बता देता हूँ। सबसे पहली जो मुझे दिक्कत लगी वो ये कि ज़्यादा हाइट के लोगों के लिए जो पैर हैं वो स्टीयरिंग के नीचे नहीं आ पाते हैं और तिरछे ही करके आपको बैठने पड़ेंगे, या फिर जो सीट है वो थोड़ी सी और ज़्यादा पीछे आपको कहीं ना कहीं ले जानी पड़ेगी, लेकिन उसकी वजह से जो ड्राइविंग कॉन्फिडेंस है वो कहीं ना कहीं आपको नहीं आता। ज़्यादा दूर से स्टीयरिंग पकड़ने में वैसे भी कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन अब जो पैर हैं वो आपको साइडों में करके बैठने पड़ेंगे। वैगनार की तरह स्टीयरिंग के नीचे आपके पैर नहीं आ सकते हैं, और जिसकी टांगें लंबी हैं उसके लिए भाई ये इशू यहाँ पे ज़रूर आपको फेस हो सकता है। लेकिन छः लाख की कीमत इतनी भी कम नहीं है कि जो एडजस्टेबल स्टीयरिंग कंपनी ना दे सकती थी, लेकिन वो यहाँ पे आपको नहीं मिलता है। दूसरी जो चीज़ मुझे इसकी लगी वो ये कि जो सीट है हेडरेस्ट के समेत मैं बात कर रहा हूँ, वो मेरी हाइट के हिसाब से भाई थोड़ा सा छोटा मुझे यहाँ पे सीट लगी, क्योंकि मेरा सर हेडरेस्ट के ऊपर निकल जाता अगर मैं ढंग से बैठूं तो जो सपोर्ट है वो मुझे उतनी नहीं मिल पाती है। तीसरा जो मुझे थोड़ा सा इश्यू लगा, स्टीयरिंग को आप एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। अगर इस रेंज में जो स्टीयरिंग है वो एडजस्टेबल दे देते तो आदमी थोड़ा सा ऊपर उठा के उसको आराम से बैठ सकता था अपनी हाइट के हिसाब से। लेकिन ये चीज़ भी फैक्ट है कि इस कैटेगरी की और गाड़ियों में भी जो एडजस्टेबल स्टीयरिंग है वो आपको नहीं मिलता है। नॉर्मल हाइट के आदमी को कोई भी इशू नहीं होता है, लेकिन जिसकी हाइट ज़्यादा है उसको भाई थोड़ा सा इशू हो सकता है। चौथे नंबर पे मैं बात करूं तो जो गाड़ी की विड्थ है वो भाई बिल्कुल भी नहीं बढ़ाई गई है, बिल्कुल अल्टो के जितनी जो विड्थ है वो है, लेकिन फिर भी जो व्हील बेस बढ़ाया गया है उसकी वजह से स्पेस आपको पूरा मिलता है। पहले अल्टो में या पहले वाली alto k10 में जो स्पेस का इशू था वो अब नई वाली alto k10 2022 में आपको भाई बिल्कुल भी नहीं होता है। यहाँ पे हेडरूम भी आपको अच्छा खासा यहाँ पे मिल जाता है। और सबसे लास्ट में जो मुझे चीज़ लगी और जो इतने सारे लोगों ने कमेंट कर करके भाई साहब कमेंट बॉक्स भर दिया था कि फोग लैंप कहाँ है, तो टॉप मॉडल में भी आपको फोग लैंप नहीं मिलते हैं। इवन जो फोग लैंप की हाउसिंग है वो भी नहीं मिलती है। अगर आप चाहें तो भी भाई शायद गाड़ी में फोग लैंप्स नहीं लगवा सकते हैं। एक ये चीज़ जो पुरानी alto k10 में आती थी वो चीज़ कम से कम मारुति को यहाँ पे दे देनी चाहिए थी, ताकि लोगों का जो दिल है मन है वो राजी हो जाता कि हाँ यार अगर हमने फोग लैंप लगवाने हैं तो भाई हम अपनी गाड़ी में लगवा सकते हैं, क्योंकि अब जो ऑप्शन है फोग लैंप लगवाने का वही नहीं दिया गया है। एक खाली हाउसिंग देने में शायद बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं आता मारुति का, और लोगों का ये पॉइंट जो है कि फोग लैंप कहाँ है, फोग लैंप की हाउसिंग तक नहीं है, वो भाई कम से कम ख़त्म हो जाता। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो इस गाड़ी में और इम्प्रूव्ड हो सकती थी और कहीं ना कहीं बायर्स को अपनी तरफ और ज़्यादा अट्रैक्ट कर सकती थी, खींच सकती थी। और अगर प्राइस 10-20 हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये और इस गाड़ी का कम कर दिया जाता फिर तो इस गाड़ी का भाई कोई मुकाबला ही खैर नहीं हो सकता था। लेकिन भाई मारुति की गाड़ी है, रिफाइनमेंट इंजन के साथ में आपको गाड़ी मिलती है और बढ़िया परफॉर्मेंस मिलती है। सर्विस रीसेल का जो फ़ायदा है वो मारुति की हर एक गाड़ी को होना ही होना है। तो ये सारे जो फैक्टर्स हैं वो कहीं ना कहीं मारुति के इतने बढ़िया हैं कि लोग मारुति की गाड़ियों की तरफ दौड़े चले जाते हैं। छोटे-छोटे कस्बों में, शहरों में, हर जगह गांव की तरफ में भी जो सर्विस स्टेशन वगैरह है, शोरूम वगैरह है मारुति के, वो हैं। तो उस वजह से ये ज़्यादा बेनिफिशियल चीज़ लोगों को लगती है। और छोटी-मोटी जो कमियां हैं, जो भी दो चार कमियां मैंने बताई हैं, वो शायद कहीं ना कहीं लोग इग्नोर कर देते हैं। तो जो सबसे बड़ा सच है वो यही है कि मारुति की रीच बहुत आगे तक है, बहुत अंदर तक, गांव कस्बों तक है। तो इस वजह से सबसे ज़्यादा मारुति की गाड़ियां बिकती है। अब ये सच चाहे कड़वा लगे या मीठा लगे, भाई सच मेरे हिसाब से तो यही है। और लोग मारुति की गाड़ियों को धड़ाधड़ खरीदते हैं, धड़ल्ले से मारुति की गाड़ियां बिकती हैं। क्वालिटी की अगर मैं बात करूं तो क्वालिटी मारुति की गाड़ियों में नॉर्मल ही आपको मिलती है। और ये जग जाहिर है, सब जानते हैं कि मारुति की जो गाड़ियां हैं वो बहुत ज़्यादा हैवी बिल्ड क्वालिटी की नहीं होती है, लेकिन फिर भी जो परफॉर्मेंस है, माइलेज वगैरह है, वो सब कुछ आपको ज़बरदस्त मिलती है। और आज की डेट में भाई लोगों की अपनी अपनी अलग अलग डिमांड है, ज़रूरतें हैं, जिनके चलते कि वो गाड़ी खरीदते हैं। अब आपकी क्या डिमांड है, क्या ज़रूरतें हैं, आप ये गाड़ी खरीदेंगे नहीं खरीदेंगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो भाई यही था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।